कितना S W P mutual fund से ले सकते हैं। वन टाइम पैसा रखा और क्वेश्चन यही होता है कि दस लाख रखा तो क्या दस हज़ार ले सकते हैं, बीस हज़ार तक ले सकते हैं, एक करोड़ रखा तो एक लाख तक ले सकते हैं। अब इसको सिंपल स्ट्रेटजी में ऐसे समझिए, एक टंकी रखा हुआ है और पानी ऊपर से इसमें भरने के लिए गिर रहा है और एक दूसरा टंकी नल जो है हम यूज करने के लिए नीचे लगा दिए। अगर ये पानी तेज है और ये पानी कम तेज है, कम गति से गिर रहा है नीचे, तो टंकी कभी खाली नहीं होगा। लेकिन इसका फोर्स अगर कम है और यहाँ ज़्यादा तेज़ी से पैसा खींच रहे हैं, नल से पानी ज़्यादा आ रहा है, तो एक ना एक दिन टंकी खत्म हो जाएगा। मतलब अगर ये कम गति से आ रहा है तो हमारा पैसा हमेशा बना रहेगा, और ये अगर तेजी गति से नीचे से पानी खींचते जा रहे हैं, ज़्यादा पैसा हम कंज्यूम करते जा रहे हैं, तो जो हमारा मूलधन है एक ना एक दिन खत्म हो जाएगा। उदाहरण के तौर पे दस लाख रुपया का आठ परसेंट साल का मानते हैं, वो safe safer safest bank post office सारा कुछ मिला के आठ परसेंट से जो ज़्यादा कोई नहीं दे रहा है। दस लाख का आठ परसेंट साल का हुआ अस्सी हज़ार डिवाइडेड बाई ट्वेल्व, मंथली कितना मिलना चाहिए, छः हज़ार छः सौ छियासठ रुपया से ज़्यादा अगर करेंगे तो वो सेफ सेफर सेफेस्ट से ज़्यादा हो जाएगा। तो बेहतर है कि इससे कम बोलते हैं आप पैसा लीजिए, छः से सात हज़ार तक लेंगे तो चलेगा, इससे ज़्यादा लेंगे तो मूलधन कभी खत्म हो सकता है अगर रिटर्न कम मिला तो। यहाँ पे अगर उदाहरण देखा जाए कि मान लेते हैं कि एक करोड़ रुपया रखा, साठ साठ हज़ार रुपया लेना शुरू किया, तो बढ़ा भी सकते हैं, क्योंकि बैलेंस अगर देखा जाए एस बी आई का बात किया जाए, यहाँ पे एस बी आई में बैलेंस दो करोड़ इकतालीस लाख बचा, साठ साठ हज़ार ले रहे हैं पिछले दस साल में बहत्तर लाख ले चुके, और बैलेंस कितना बचा दो करोड़ इकतालीस लाख। तो मन में आएगा कि भाई साठ हज़ार के जगह हम एक लाख ले लेते हैं, यहाँ पे एक लाख लिख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच, सबमिट करते हैं, एक लाख लिख दिया। अब देखते हैं कि एस बी आई का नंबर तो वहीं पे आएगा, एस बी आई, इसमें बैलेंस कितना बच गया, अब गिर के एक करोड़ सैंतालीस लाख हो गया। तो हम थोड़ा थोड़ा बढ़ा तो सकते हैं, पर उसमें रिस्क भी है कि अगर अच्छा खासा मार्केट नहीं बढ़ा तो मूलधन खत्म भी हो सकता है। अब उदाहरण के तौर पे अगर कैलकुलेट करेंगे कैलकुलेटर पे, वो तो स्कीम वाइज था, एक करोड़ रुपया रखा, एक करोड़ ना करके बड़ा फिगर लगता है तो दस हजार भी कर सकते हैं, एक एक जीरो दोनों से हटा दीजिए, बात बराबर है। दस लाख रखा, छः छः हजार रुपये लेना शुरू किया, पंद्रह साल तक लेंगे, दस परसेंट का रेट अगर हुआ तो दस लाख अस्सी हजार विड्रॉ कर लिए, बैलेंस बच गया उन्नीस लाख छियालीस हजार। लेकिन यदि बारह परसेंट का रिटर्न मिल गया तो तो ये पैसा बढ़ के उनतीस लाख अड़सठ हजार तक हो सकता है। लेकिन अगर हम कम लेते हैं हम लिए कितना, मात्र दस लाख में छः हज़ार लिए, यानी कि बारह छः बहत्तर, सेवन पॉइंट टू परसेंट लिए। अगर सेवन पॉइंट फाइव यहाँ पे लिख के देखते हैं तो हमारा दस लाख था और बैलेंस भी लगभग दस लाख ही बचा। सेवन पॉइंट फाइव से नीचे होगा, करके देख लेते हैं, छः परसेंट हो जाए तो, अगर छः परसेंट रिटर्न हो जाए एवरेज दस साल तक पैसा लगाते रहे, मतलब पेंशन लेते रहे, तो दस लाख अस्सी हज़ार ले चुके और बैलेंस कितना बचा, मात्र सात लाख बचा, मूलधन दस लाख लगाए थे। तो सेवन पॉइंट फाइव से नीचे होगा तो हमारा पैसा कम होता रहेगा, और इससे ज़्यादा अगर हो दस ग्यारह बारह होगा तो पैसा बढ़ता रहेगा। यही है सिंपल। क्या होगा मार्केट में आगे कोई नहीं जानता है, लेकिन जो बैंक पोस्ट ऑफिस का रिटर्न है उससे दो गुना रिटर्न मिल जाता है, क्योंकि बैंक पोस्ट ऑफिस भी सारे लोग वहीं पैसा लगा रहे हैं, इसलिए जो बैंक का रेट है उस रेट से आप करते रहिए। अब ये भी क्वेश्चन है कि क्या बीच बीच में बढ़ा घटा सकते हैं? बिल्कुल बढ़ा घटा सकते हैं। आपने दस लाख रखा और मान लेते हैं दस परसेंट के रेट से आपका पैसा ग्रो हुआ और बीच बीच में पैसा विड्रॉ भी पेंशन चल रहा है, उन्नीस लाख छियालीस हज़ार हो गया। तो पंद्रह साल के बाद अगर उन्नीस लाख छियालीस हज़ार हो गया या बारह तेरह साल में बीस लाख हो गया, उन्नीस लाख छियालीस हज़ार लिख लेते हैं, उन्नीस लाख यहाँ पे लिख लेते हैं, जब भी हो जाए उन्नीस लाख, उन्नीस पे पाँच जीरो, एक दो तीन चार पाँच, तो इसको हम छः दूनी बारह हज़ार रुपया भी कर सकते हैं, करके देख लेते हैं, या ग्यारह हज़ार करके देख लेते हैं, बढ़ा सकते हैं। फिर आने वाले पंद्रह साल तक उन्नीस लाख जो बढ़ गया था उसको रख दिए, ग्यारह हज़ार रुपये पर मंथ पेंशन को बढ़ा दिए, छः हज़ार से ग्यारह हज़ार कर दिए, पंद्रह साल तक चलता रहा, दस परसेंट का रेट ही हो तो उन्नीस लाख अस्सी हज़ार ले चुके होंगे और बाद में अड़तीस लाख पैंसठ हज़ार बच गया। अब फिर से चेंज कर सकते हैं, फिर अड़तीस हज़ार लिख दीजिए यहाँ पे, ये चक्कर चलते रहेगा धीरे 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 आप पेंशन के अमाउंट को भी बढ़ा सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है। अच्छा, किसी भी स्कीम से कर सकते हैं, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि पेंशन वाला ही स्कीम पकड़ना है। आप कोई भी सा भी स्कीम में पैसा लगाए हैं, large cap, mid cap, small cap, all equity में चले जाते हैं, कोई सा भी स्कीम में पैसा लगा रहे हैं, लंबे समय से लगाए हुए हैं, लार्ज कैप है, मल्टी कैप है, स्मॉल कैप है, मिड कैप है, दस बारह साल पंद्रह साल बीत चुका है, तो वहीं से Swp कर सकते हैं। Swp करने के लिए कोई ज़रूरी नहीं कि बैलेंस फंड ही होना जरूरी है। नए पैसा लगा रहे हैं तो मैं बोलूँगा कि थोड़ा सा सेफ सेफर चलना चाहिए। तो बैलेंस फंड में क्या हुआ, थर्टी फाइव परसेंट डेट में है, सिक्सटी फाइव परसेंट इक्विटी में है, कभी कभी ये परसेंटेज चेंज भी होते रहता है। तो उस तरह से नया पैसा है, बड़ा पैसा लगा रहे हैं, रिटायरमेंट का पैसा है, कोई ज़मीन सेल किए हैं उसको लगाया है, तो थोड़ा सेफ सेफर चलना चाहिए। लेकिन पहले से Mutual fund में इन्वेस्टेड है, पैसा अच्छा खासा बढ़ चुका है, तो वहीं से भी शुरू कर सकते हैं। अब ऑल इक्विटी हमने सेलेक्ट कर दिया तो सबसे ऊपर देखेंगे तो स्मॉल कैप आ गया, सारे में स्मॉल कैप दिखेगा। E L S S tax saver से भी S W P, S W P एक टूल है, Mutual fund में जैसे Swp पैसा जमा करने का तरीका का टूल है, कोई चीज़ नहीं है ये। उसी तरह Swp पैसा निकालने के तरीके को Swp बोलते हैं, पैसा जमा करने के तरीके को SIP बोलते हैं। कुछ क्वेश्चन ले लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि पोर्टफोलियो रिव्यू कर दीजिए। निपॉन इंडिया स्मॉल कैप में तीन हज़ार, क्वांट स्मॉल कैप तीन हज़ार, पराग पारिख टैक्स सेवर तीन हज़ार, quant E L S S तीन हज़ार, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप दो हज़ार। कोई भी चेंज करने का जरूरत नहीं है, टैक्स सेवर में टैक्स बचाने के लिए पैसा कर रहे हैं तो वो भी फंड अच्छे हैं और ये सारे फंड अच्छे हैं। जब जब पैसा आए क्वांट स्मॉल कैप में आप बढ़ा सकते हैं। एक to fifty S B I का two fifty small cap index fund भी जोड़ सकते हैं। सर मेरा एज इकतीस साल है, मुझे हर महीने इकतीस हज़ार रुपया Swp करना है, किस फंड में इन्वेस्ट करूं? एक करोड़ रुपया इन्वेस्ट कर सकता हूं। जहां ये बात है कि किस फंड में करूं और पेंशन इकतीस हज़ार ही आपने चुना है, एक करोड़ है, आप ये सोच रहे हैं कि एक करोड़ का फ्लैट लेके उसको रेंट लगाऊं तो तीस से इकतीस हज़ार रुपया आएगा, तो बेहतर है कि Mutual fund में लगा के वहीं से हम लेना शुरू कर देते हैं इकतीस हज़ार रुपया पर मंथ। तो यहाँ पे मैं इकतीस हज़ार रुपया पर मंथ लिख देता हूँ। एक करोड़ रखा, पिछले दस साल का रिकॉर्ड कि अब क्वेश्चन है कि किस फंड में करूं, तो चार fund, S B I equity hybrid A U M wise सैंतीस हज़ार करोड़, सॉरी पैंसठ हज़ार करोड़ का ए यू एम है, आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल बत्तीस हज़ार करोड़, एच डी एफ सी सैंतीस हज़ार करोड़ सॉरी बाईस हज़ार करोड़, केनरा रोबेको नाइन्टी एट हंड्रेड करोड़। तो इस चार में ए यू एम वाइज से आप पच्चीस पच्चीस लगा करके बराबर बराबर कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम रिकॉर्ड देखते हैं कि एक करोड़ में इकतीस हज़ार रुपये पर मंथ लेना शुरू किए तो एस बी आई से दो हज़ार चौदह से लेके अब तक दो हज़ार चौबीस तक कितना विड्रॉ कर चुके, सैंतीस लाख बीस हज़ार। बैलेंस कितना बचा है वो एक करोड़ बढ़ के तीन करोड़ हो चुका है। वो plot, flat, safe safer flat क्या कर सकता है, आपने करके देख लिया, दो तीन जगह ले लिए हैं प्लॉट फ्लैट सब कुछ। एक stand by option S B I equity hybrid balance category में यहाँ पे भी लगा के देख सकते हैं। मैक्सिमम आप साठ पैंसठ तक ऑप्ट कर सकते हैं। इकतीस हज़ार आप इसलिए बोल रहे हैं कि मुझे यही लगता है कि रेंट इतना ही आता है तो इतना ही लें तो पैसा बढ़ता रहेगा, थोड़ा बहुत कभी अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार बढ़ा भी सकते हैं। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राजू भाई, एक फाइनेंशियल ईयर में कितना इन्वेस्ट करने पर इनकम टैक्स नहीं देना लगेगा? आपका पैसा अगर टैक्स टूक्स काट करके सैलरी आता है या बिजनेस में जो भी है, उसके बाद आप कुछ भी इन्वेस्ट करते हैं, मान लेते हैं एक लाख रुपए सैलरी है, मैं अस्सी हज़ार रुपये इन्वेस्ट करता रहूँगा Mutual fund में, कोई क्यों टैक्स नोटिस आएगा या कुछ आएगा? जब वो पैसा अस्सी अस्सी हज़ार रुपये पर मंथ करूंगा, पंद्रह साल के बाद दस करोड़ हो गया तब निकालूंगा तो बढ़े हुए पैसे पे दस परसेंट टैक्स लगेगा। अभी तक का यही नियम है।
कुछ चेंज होगा तो बाद में देखा जाएगा। आप कितना भी इन्वेस्ट कर कर सकते हैं, बिजनेस कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, आपके पास वाइट पैसा है, ज़्यादा दिक्कत हो रहा है, सारे फैमिली मेंबर पे कर सकते हैं। सारे फैमिली मेंबर कुछ ना कुछ इनकम कर ही रहे हैं, सबके नाम पे कर सकते हैं। सर अगर इन्वेस्टमेंट करने वाले के सडनली डेथ हो जाए तो क्या पैसा के क्या होगा? मान लेते हैं कि हमारे अकाउंट में दस लाख रुपया है बैंक में, सडनली हमारा डेथ हो गया तो क्या होगा पैसे का? तो आप कहेंगे कि फैमिली को मिलेगा, नॉमिनी को मिलेगा। सेम बात जो Mutual fund में नॉमिनी है उनको मिलेगा। क्या क्या करना पड़ेगा बैंक में, क्या क्या करना पड़ेगा? कागज़ देना पड़ेगा, रिलेशनशिप सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, कुछ नोटरी वोटरी करना पड़ेगा। जो कागजी कार्रवाई है बैंक में, सेम Mutual fund में भी थोड़ा बहुत इधर उधर होगा, बहुत जटिल नहीं है। किसी भी फाइनेंशियल एडवाइजर से मिलेंगे वो करके दे देंगे। कोई खर्चा आता है? कोई खर्चा नहीं आता है। खर्चा मतलब कागजी कार्रवाई में वकील का नोटरी वोटरी करने में ये सब लगेगा। बाकी पहले से आपका नॉमिनी रजिस्टर्ड है, बैंक अकाउंट भी आपका खुला हुआ है, तो कोई खर्चा नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाता है। तो सेम समझिए कि जो बैंक में पैसा पड़ा हुआ है तो कैसे मिलेगा, सेम Mutual fund में भी वैसे ही मिलेगा, शेयर मार्केट में भी, स्टॉक में भी है तो वो भी ऐसे मिलेगा। राजू जी मैं Swp स्टार्ट करना चाहता हूँ, life time constant S W P मिलता रहेगा या चेंज कर सकते हैं? अभी बताया चेंज कर सकते हैं, छः हज़ार भी ले सकते हैं, साढ़े छः भी ले सकते हैं, सात भी ले सकते हैं, आप दस भी कर सकते हैं, लेकिन रिस्क है कि मूलधन कम ना हो जाए। मूलधन कम ना हो इसीलिए वो सेफ सेफर सेफेस्ट आठ परसेंट से नीचे कैलकुलेट करने का बात करते हैं। देना कुछ क्वेश्चन आए, कुछ लाइव क्वेश्चन है, लाइव क्वेश्चन को देख लेते हैं। मैं पंद्रह लाख इन्वेस्ट करना चाहता हूं, क्या डाइवर्सिफाइड करके डाल दूं और क्या उसी पोर्टफोलियो में बीस हज़ार का Swp कर दूं लमसम? हाँ, पंद्रह लाख रुपया अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं, पहली बार इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो ठीक उसी तरह से आपको एनालाइज करने के लिए करेंगे क्या, वो आपका मर्जी है। Star S I P dot in पे जाएंगे तो आपको फंड दिख जाएंगे। कौन सा फंड दिखेगा? Small cap. Small cap category में आप पंद्रह लाख रुपया है, थोड़ा सा आने में टाइम लग रहा है, ऑनलाइन में यही दिक्कत है। जब star S I P dot in में जाएंगे, ऐप में जाएंगे या वेबसाइट में जाएंगे, तो डिफॉल्ट में जो आपको पेज आएगा वो आएगा स्मॉल कैप कैटेगरी। तीन स्मॉल कैप, पाँच पाँच लाख रुपया करके। एक तो है S B I small cap, एक है निपॉन स्मॉल कैप और एक है टू फिफ्टी इंडेक्स। इसमें आप मैक्सिमम एस टी पी जितना हो सकता है एस टी पी के दौर से इसमें इन्वेस्ट कर दीजिए, और इसमें वन टाइम होता है, वन टाइम कर सकते हैं। फिर एस I P करना है तो इसी में एस I P कर सकते हैं। एक फंड और जोड़ सकते हैं बाद में further, H D F C mid cap और एक पराग पारिख फ्लेक्सी कैप। जब भी पैसे का ज़रूरत पड़े इमरजेंसी के लिए तो इसको आप यूज कीजिए फ्लेक्सी कैप को। वेल्थ क्रिएशन के लिए इसको टच मत कीजिए। जब जब थोड़ा बहुत गिरावट भी हो पोर्टफोलियो में तो इसमें आप टॉप अप करते रहिए। तो इस तरह से करके एग्रेसिव पोर्टफोलियो हो गया। बहुत ज़्यादा हलचल होगा खोपड़ी में, हार्ट अटैक आने की संभावना है, तो इससे बच करके फिर आप large cap, multi cap, flexi cap कीजिए। ये मैं वो फंड बताया जो दस बारह साल रिमेन इन्वेस्टेड रहिए, बीच बीच में टॉपअप कर दिया, टारगेट रखिए एक करोड़, पहला टारगेट एक करोड़, वो पूरा हो जाएगा। देख लेते हैं पेज आया, ये पेज आ गया। स्मॉल कैप कैटेगरी में निपॉन इंडिया स्मॉल कैप है, S B I small cap है और एक मैंने बताया to fifty index fund. Record क्या बोलता है, पिछले दस साल का दस लाख रुपया वन टाइम लगाया दो हज़ार चौदह में, आज वैल्यू है एक करोड़ आठ लाख। हमेशा ऐसा रिटर्न मिलेगा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, हमें चाहिए बारह से पंद्रह, इतना मिल गया काफ़ी है, वो बैंक पोस्ट ऑफिस से डबल मिल जाए काफ़ी है। ई पी एफ का अमाउंट एम एफ में लमसम करना ठीक रहेगा, हमेशा ठीक रहेगा, एक बार नहीं बार बार। आठ दस साल हो गया ई पी एफ में, प्रोविडेंट फंड में, सेफ सेफर में, वहाँ से निकालिए final withdrawal. S B I multi cap, S B I small cap, S B I mid cap, H D F C mid cap, H D F C small cap, ये बैंक वाले Mutual fund में डालना शुरू कर दीजिए। अब एक चीज़ समझ लीजिए, कैलकुलेशन जब तक नहीं करेंगे ना आप खोपड़ी में कुछ नहीं जाने वाला है। मान लेते हैं कि आप बोलते हैं लमसम में जाते हैं और आपने विड्रॉ किया पंद्रह लाख और आने वाले पंद्रह साल तक रिमेन इन्वेस्टेड रहना चाहते हैं, और आपने safe safer safest provident fund और ये सब में इन्वेस्ट करके रखा, मान लेते हैं कि सात परसेंट का रिटर्न है वहाँ, तो पंद्रह लाख का इकतालीस लाख बनता है। लेकिन ये पैसा अगर Mutual fund में हो, एस बी आई में, आई सी आई सी आई में, एच डी एफ सी में, और बारह परसेंट का भी रिटर्न मिले तो डबल पैसा हो जाता है। तो पैसा गया कि हाँ इकतालीस लाख रुपया वो जो सेफ सेफर संस्था चला रहे हैं उसके पास है। ये हमें पहले पता, पंद्रह साल पहले पता चल गया था, तो डबल पैसा है दोस्तों से। बाकी दोस्त भी पैसा कहीं ना कहीं तो इन्वेस्ट कर ही रहे होंगे ना। मैं भी तीस चालीस हज़ार रुपया सैलरी पे था, मेरा इनकम था, उनका भी था, वो करते रहे safe safer safest insurance plan, traditional plan, और मैं धड़ल्ले से Mutual fund में मिड कैप में डालता गया और आज हो गया बारह तेरह चौदह साल में फाइनेंशियल फ्रीडम मिल गया। तो कैलकुलेट कीजिए कि क्या करने से, कर तो रहे हैं ना, पैसा तो सबके पास है, कुछ ना कुछ कर ही रहे होंगे, सही डायरेक्शन में करेंगे तो मिल जाएगा। मेरा पोर्टफोलियो रिव्यू कीजिए। पराग पारिख फ्लेक्सी कैप पंद्रह सौ, निप्पॉन स्मॉल कैप पंद्रह सौ, क्वांट स्मॉल कैप सत्ताईस सौ, क्वांट मिड कैप दो हज़ार। सारे फंड अच्छे हैं मिड कैप स्मॉल कैप में, जैसा कि मैं हमेशा बता रहा बताता रहता हूँ, करते रहिए। पराग पारिख फ्लेक्सी कैप भी काफ़ी एरिया में काफ़ी अच्छा फंड है। महीने के लास्ट में कुछ बचता नहीं है, टॉपअप में फाइनेंशियल फ्रीडम नहीं मिलेगा। महीने के लास्ट में कुछ नहीं बचता है, टॉपअप नहीं करेंगे तो फाइनेंशियल फ्रीडम नहीं मिलेगा, ये क्वेश्चन है। नहीं है तो नहीं मिलेगा, ये क्या मतलब है? आप एस I P कर रहे हैं ना, पंद्रह साल, सोलह साल, सत्रह साल टाइम लगेगा। आप फाइनेंशियल फ्रीडम पहले बोलेंगे किसको, पहले ये जान लीजिए। आप जिस भी स्थिति में जो भी काम कर रहे हैं, अगर आप फोर्सफुली काम कर रहे हैं, किसी के अंडर काम कर रहे हैं, अपने मर्जी से काम नहीं कर रहे हैं। अभी मैं बोल दूं आपके पास अगर पचास लाख रुपया हो तो वही करेंगे या कुछ और करेंगे? अगर आप बोलते हैं कि मैं कुछ और करता, तो इसी को बोलते हैं फाइनेंशियल फ्रीडम। वो पचास लाख एक करोड़ रुपया हाथ में आ जाए, फिर आप अपने मर्जी का काम करें, उसके बाद तो पैसा तो ज़िंदगी भर कमाते ही रहेंगे, काम करेंगे तो पैसा आएगा ही आएगा। फाइनेंशियल फ्रीडम का मतलब ये नहीं कि आपके पास एक करोड़ हो गया और बैठ के ज़िंदगी भर खाते रहेंगे। बैठ के कोई नहीं खा सकता है, काम तो करना ही पड़ेगा ज़िंदगी भर। तो वो हर किसी के लिए फाइनेंशियल फ्रीडम पाने का अमाउंट अलग अलग है। कोई दस लाख में बोलेंगे कि मैं अपने मर्जी का काम करूँगा, छोड़ता हूँ ये नौकरी, चपरासीगिरी, ठीक है, हुनर है उनके पास, वो अपना काम कर सकते हैं। ठीक है, आप इसी तरह कमेंट्स में क्वेश्चन पूछते रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में दोस्तों के बीच इसे ज़रूर शेयर करें। यूट्यूब पे देख रहे हैं तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you so much.